सुम्मवार यानी मंडे सुम्मवार को जद में लोग इस वज़े से रहते हैं सफल जैसी अराम प्रयाग रास्ते में आपका शुराउत्रवासो आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है अब नंद्द ज्योतिश शास्त के अनुसार हम जिस दिन पैदा होते हैं उस दिन के स्वामी ग्रहका हमारे जीवन पर काफी प्रभाव कलता है हमारे शास्त्रों में जन्म तिथी के समान ही किस दिन जन्मे हैं उसका भी हमारे भाग पर गहरा असर होता है तो आज जानते हैं सुम्मार को जन्मे लोगों के जीवन वास्तुभाव से जुड़ी क्या खास विशेष्टाइं होती है पर निवेदन अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया सब्सक्राइब कर ही दीजे और ये वीडियो अच्छी लगे तो शेयर अवश कीजेगा विशेषर उनके लिए जिनका जन्म सुम्मार को हुआ है और आप किस दिन जन्मे हैं कमेंट बॉक्स में लिखिएगा सुम्मार को जन्मे जातको पर चंद्रमा चंद्रह का विशेष प्रभाव रहता है उस दिन चंद्रमा का उच्छ प्रभाव रहता है इस कारण से इस दिन जन्मे जातक चंचल होते हैं वहीं इनके व्यक्तित में गजब का अगर्शन होता है सुभाव से बेहत सौम होने के कारण ये काफी लोगतरी होते हैं दरसल चन्द्रमा के कारण ही इन लोगों के सुभाव में शालीनता और मीठी वाड़ी का अदभुत मेल देखने के लिए मिलता है बेहत परश्रमी ये लोग अपने लच के पती पूरी इमानदाली से कारी करते हैं जिससे जीवन में उचे पदो पर आसीन रहते हैं समाज में इनका काफी दामका है मगर चंचल मन वजधहर की कमी होने के कारण एक काम में मन नहीं लगा पाते थोड़ी ये सफलता देखकर ही परशान होकर भावक्ता में फैसले लेने लगते हैं दरसल भावक्ता की इनमें काफी अधिक्ता लेती है ऐसे परिस्तियों के अनकूल ढल जाना किसी से बैर ना रखना इनकी अन्ध खूबियां भी है एक काम पूरा होने से पहले ही दूसरा काम शुरू करने की इनकी आदत होती है और यही आदत सफलता की राह में इनके लिए रोड़ा पैदा करती है इनकी इश्वन शक्ति काफी तेश होती है यह विशेश चंद्रमा के प्रभाव से इनका व्यक्तित तो काफी आकरशग होता है जिस कारण से दूसरे लिंग के लोगों से इनका तालमेल काफी अच्छा रहता है अगर पूरुश हैं तो महिला के प्रती, महिला हैं तो पूरुश के प्रती शास्त के अंसार इनका भागयोदे नदी या संबुद्र किनारे रहने से शिवर होता है इस दिन जन में इस्त्रियां मिलंसार, परोगकारी, संवेदनशेल, मधुर वा कलपनाशेल होती हैं इन्हें साफ सफाई से बेहद लगा होता है आकरशक छवी के धनी इस दिन जन में लोगों के प्रेम संबन हमेशा अच्छे बने रहते हैं अपने रिष्टों में ये किसी को छलते नहीं इस कारण से दामपत्ती जीवन में परशानियों का सामना करने पर भी इनकी ये खूबियां जीवन में शान्ती और सरलता बनाये रखती है शास्त्रों के अनुसार इनके लिए यही सलाह होती है कि अपने चंचल मन पर लगाम रखें सुम मुवार्ग को जन में जातक ब्यूटी विद ब्रेन की मिशाल पेस करते हैं ये सुन्दर होने के साथ साथ काफी गुड़ी और मर्दवाशी होते हैं जिस वज़े से ये समाज में काफी लोग प्री होते हैं साफ दिल के इंसान होने के साथ ही किसी पर जल्दी भरोसा करने वालों में से ये होते हैं हलाकि इन्हें प्रेम संबंद के मामलों में अधिक सावधान वा बिभारिक रहने की जरूरत होती है जिनका जन्म सुम्मवार को हुआ है अपनी कैरियर की बेहतरी के लिए पानी से जुड़े रोजगार लिक्विट, सौफ ड्रिंग, या इंपोर्ड इक्स्पूर्ड का काम, मशली पालं का काम, कोई भी सफेद वस्तु का काम, सफेद पत्थरों का काम इससे जुड़े कोई काम करें, व्यापार करें, नौकरी करें तो आप सरक्की ज़्यादा मिलेगी सौमवार को जन्मे लोगों के लिए पानी के नज़्दिक रहने की सलहा दी जाती है अगर स्वास की बात करें, तो सिरदर्द, सरदी खासी, संकरमन आदिसे जुड़ी समत्यों का आम तोर पर इनको सामना करना पड़ता है ऐसी अवस्ता में सौमवार के दिन सफेद वस्तर का दान करें, चीनी का दान करें, चावल का दान करें और भोले नाद की अराधना श्रेष्ट मित्रो, ऐसी ही महत्तपुर जानकारी के लिए आप हमारे लॉंग और शॉट दोनों वीडियो देखते रहें पुना धन्यवाद, जैसी अराम आप घर बैठे, टेलीफोन के माध्यम से अपनी कुंडली का विशलेशन और समस्याओं के निवारण के बारे में इस व्रिस्त जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कॉल करने के लिए इस नंबर पर संपर करें 9454621446